हेलो दोस्तो मेरा नाम है नीरज आप लोग दिखरें मेरे यूटुब चैनल नीरस्तिवारी दोस्तो आज इस वीडियो में हम पाठ रजनी का समरी पढ़ेंगे तो आई दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं रजनी मन्नु भंडारी जी द्वारा लिखित एक पठकता है जो पिछली सदी के नवे दशक का एक बहुँ चर्चित टीवी धारवाहिक रहा है बासूर चाल्टर जी के निर्देशन में बने इस धारवाहिक की हर कड़ी अपने में स्वतंत्र और मुकम्मल होती थी और उन्हें आपस में गुथने वाली सुत्र रजनी थी हर कड़ी में यह जुजारू और इंसाफ पसंद इस्तरी पात्र किसी ना किसी समाजिक रालनीतिक समस्या से जुजिती नजर आती थी प्रस्तुत अंश्बी वैवसाय बनती शिक्षा की समस्या की और हमारा ध्यान खिसता है पटखता की शुरुवात लिला के घर से होती है जो रजनी की पडोसन है रजनी लिला से बजार साथ चलने को कहती है लेकिन लिला उसे यहाँ खाकर रोक लेती है कि उसके बेटे का रिजल्ट आने वाला है रजनी यहाँ सुनकर बहुत खुश होती है क्योंकि उसे पूरा विश्वास है कि परिक्षा में अमित की अच्छे अंक आएंगे लेकिन जब अमित घर आता है तो सब को पता चलता है कि अमित को गड़ित में सिर्फ बहत्तर अंक मिले थे अमित ने अध्यापक के बार बार कहने पर भी क्योशन नहीं ली जिसके करण उसे कम अंक मिले थे रजनी ने इस बात की श्रिकायत स्कूल के हेड मास्टर से की लेकिन उन्होंने इस मामले को गंबिर्टा से नहीं लिया इसमें स्कूल की कोई जिम्मेदारी ना बता कर इसे अध्यापक और चात्र के बीच का आपसी मामला कहे कर ताल दिया रजनी के पती को यहाँ बात पता चली तो वहाँ रजनी को इस मामले में न पढ़ने के सलाहा देता है लेकिन रजनी किसी की नहीं सुनती रजनी ने इस बात की शिकायत इसकूल के शिक्षा निदेशक से की वहाँ भी उसकी बात कोई नहीं सुनता शिक्षा निदेशक ने रजनी से इस बात की शिकायत इसकुल के हेड मास्टर से करने की सलहा दी इस प्रकार वेभी इसके विरुद कोई करवाई नहीं की आखिरकार रजनी इस समस्या को लेकर अकबार के संपादक से मिली जहां उसे थोड़ी उमीद न जराई अकबार वालों के सहयोग से उसने अभीभावकों की एक मिटिंग का आयोजन किया वहाँ उसने प्रस्ताव दिया की अध्यापकों द्वारा जबर्धस्ती ट्यूशन लिये जाने से संबंदित सक्ट से सक्ट नियम बनाय जाने चाहिए त्यूशन ना लिये जाने पर बच्चों के अंक काटने पर अध्यापकों के विरुद सक्त कारवाही की जाएगी बोड रजनी के इस प्रस्ताव को मान लेता है इस प्रकार रजनी ने जिस उद्देश्चे के साथ यहां अंदोलन शुरू किया था उसमें सफवाल होती है तो दोस्तों यह थी आज की समर्णी वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो पिस इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तों मुझे कमेंट करके बताए कि आप लोगों को है वीडियो कैसी लगी और दोस्तों मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले ताकि जैसे ही कोई नई लेटेस्ट वीडियो में अपलोड करूँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए ठैंक यू फ्रेंड्स जैहिंद वन्दे मात्रम